Hello and welcome to my channel. जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारे प्लांटों के बीच में एक snake plant है। ये देखिए कितने सारे हमारे पास हो रखे हैं। ये मैंने सारे जो है कटिंग से लगाए हैं और हमारा जो ये मेन प्लांट था वो ये रहा। कुछ प्लांट इसमें से लगाए हैं और कुछ कटिंग के थ्रू लगाए हैं मैंने। ये देखिए यहाँ पे भी एक उग रखा है और जैसे कि देख सकते हैं ये है हमारा एक और snake plant. और ये देखिए जो हमारे प्लांट है देखिए इनकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी हो रखी है और सारे एकदम हेल्दी हो रखे हैं। ये देखिए ये भी और ये वाले भी। तो फिर मैं सोच रहा हूँ चलो कुछ प्लांट को मैं निकालता हूँ और उनकी थोड़ी कटिंग लगाएंगे आज। तो जैसे कि हमने ये वाला प्लांट निकाला और एक और निकाल लेते हैं। हाँ ये वाला निकाल लेते हैं, इसको भी अब यहाँ पे रख देते हैं। जैसे कि हमने दोनों प्लांटों का रख दिया। और ये देखिए जो ये पॉली बैग है उसमें से ना रूट्स भी निकली हुई है और एक ये हमारा प्लांट है। और जो ये हमारा प्लांट है इसकी ग्रोथ उतनी नहीं हो रही जितनी औरों की हो रही है, पर कोई नहीं, अच्छा है। और अचानक से ये देखिए हमारे सामने एक अर्थवॉर्म टाइप कुछ आ गया है और मुझे इसका नाम तो नहीं पता है, अगर आपको नाम पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। फिर उसके बाद हमने जो हमारा ये अर्थवॉर्म टाइप था इसको हमने आउटडोर में छोड़ दिया। फिर उसके बाद जो हमारी दो वाटर बॉटल थी जिनको हम शावर वाटर बॉटल कहते हैं वो ले आए और जो सॉइल थी उसको भी हम ले आते हैं। ये देखिए बिल्कुल नॉर्मल सॉइल है, इसको फिर हमने एक जगह रखा। एक जगह रखने के पीछे ये रीज़न है कि इससे आसानी हो जाएगी हम अगर प्लांट लगाएंगे तो। और फिर उसके बाद हम कुछ पॉली बैग्स निकाल लेते हैं, अपने जो पॉली बैग्स जहाँ पे हम रखते हैं वहाँ से निकाल लेते हैं। ये देखिए हमने फिर पॉली बैग्स निकाली और फिर नीचे रख दी। तो जैसे कि हमारा सारा रॉ मटेरियल तो रेडी हो चुका है, अब क्या करते हैं हम, जो ये हमारा प्लांट है इसकी कुछ कटिंग्स लेंगे। कटिंग्स हम कुछ इस प्रकार लेंगे, यहाँ से हम कट करेंगे और यहाँ से कुछ कट करेंगे। हमें एक, दो और तीन इतनी कटिंग्स बहुत है, हम हर किसी की ऐसी करते रहेंगे कटिंग्स। ये देखिए ये बड़ा है, इसकी भी कर लेंगे ऐसी। और ये देखिए हमने कटिंग्स तो कर लिए, बिल्कुल शार्प कटिंग करी है मैंने। ये देखिए सारी शार्प कटिंग करी है। और ये रही देखिए जो कटिंग्स है, ये देखिए। और आपको मैं एक ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट के बारे में बताता हूँ जिसमें जो प्लांट्स है और जो फर्टिलाइज़र है वो बहुत चीप रेट में मिल रहा है एज़ कंपेयर टू हम और वेबसाइटों की बात करें तो। तो मैंने सोचा आपको भी बताना ज़रूरी है, तो इसलिए मैंने आपको बताया। और जो आप उस वेबसाइट में से परचेज़ करना चाहते हो कुछ भी, तो फिर DISCRIPTION बॉक्स में वो लिंक है जहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली उस वेबसाइट में जा सकते हैं। तो जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं जो सॉइल है वो हमने पॉलीबैग्स में फिल कर लिया है। और ये देखिए जो कटिंग्स है अब इनकी लगाने की बारी है। तो जैसे कि देख सकते हैं ये पूरी कटिंग्स है और जो बॉटम साइड है उसको हम इतना डिप करेंगे। तो ये देखिए ऐसे करके हम डिप कर लेंगे इसके अंदर। और जो बाकी कटिंग्स है ये देखिए ये वाली कटिंग्स को भी इतना ही डिप करेंगे हम। ये देखिए हमने आसानी से इसको डिप कर दिया सॉइल के अंदर।
तो जैसे कि आप देख ही सकते हैं, हमने एक और कटिंग ली और उसको भी ऐसे करके डिप कर लिया और जो ये वाली कटिंग है इसको भी डिप कर लिया। और वीडियो को एंड तक देखें, इससे ये होगा कि आप कोई भी स्टेप मिस नहीं कर पाएंगे और जो आपकी कटिंग है वो सक्सेसफुली ग्रो हो जाएगी। तो हम एक और कटिंग्स लेते हैं, ये टॉप की साइड की कटिंग है तो इनको भी हम ऐसे करके लगा लेते हैं। तो जैसे कि आप कटिंग्स देख ही सकते हैं, हम धीरे धीरे करके ऐसे करके सारी जो कटिंग्स है वो लगाते रहेंगे और जो ये कटिंग है ये भी लगा लेंगे। और जो ये कटिंग है ये देखिए एक लास्ट बची है, इसको भी लगा लेते हैं बीच में। ये हम कैसे भी लगा सकते हैं कटिंग, ये देखिए हमने ऐसे भी लगा रखी है और फिर इसको साइड से टाइट टाइट से दबा लेंगे। और ये दो पैकेट बचे हुए हैं अभी पॉली बैग के, तो इनमें भी लगा लेंगे। दो तैयार हो गए हैं, अब इसको थोड़ा यहाँ पे रखते हैं। इसके बाद देख ही सकते हैं जो हमारी कटिंग है वो हम फास्ट फास्ट लगा लेते हैं अब जल्दी जल्दी। ये देखिए हमने लगा दिया। और ये देखिए हम जो सारे पॉली बैग है उनमें हम अलग-अलग तरीके से कटिंग लगा रहे हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। ये देखिए, और हम जो है जो एक पॉली बैग है उसमें एक कटिंग भी लगा सकते हैं। अभी मेरे पे पॉली बैग की कमी है, इसलिए मैं अभी एक पॉली बैग में चार से पाँच कटिंगें लगा रहा हूँ। फिर इनको उठाएंगे हम और ऐसी रख जगह रख देंगे जहाँ पे मतलब हल्की फुल्की धूप आती हो। और जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मतलब कम ही धूप आती है, इसलिए मैं यहाँ पे रख देता हूँ। कुछ दिन के लिए रखेंगे, फिर उसके बाद जो सनी एरिया है जब हमें थोड़ी ग्रोथ दिखेगी इनमें तो हम सनी एरिया में रख देंगे। और इसके साथ साथ हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो हमारी कटिंग्स है वो सूखे ना, इसलिए हमें इसमें आ, मतलब जैसी कटिंग थोड़ा मतलब सॉइल थोड़ी सूखी लगे तो हमें उसमें वाटरिंग करनी है। तो स्टार्टिंग में तो हम ढंग से वाटरिंग कर रहे हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं बिल्कुल ढंग से वाटरिंग कर लेंगे हम जो हमारी कटिंग्स हैं उनमें। और हमें इस बात का भी ख्याल रखना है कि हमें इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी। ओवर वाटरिंग से पता है क्या होगा, जो हमारी ये कटिंग्स है वो नीचे से सड़ने लगेगी, इससे भी जो हमारी कटिंग है वो अच्छे से ग्रो नहीं हो पाएगी। और अगर आप हमारी कटिंग्स का अपडेट देखना चाहते हो तो मैं shorts वीडियो है उनमें मैं अपडेट देता रहूँगा इस कटिंग के बारे में। फिर जो हमारी ये जो ये कटिंग हमने कट कर रखी है इनको रख देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो keep supporting and thank you for watching.